हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल vastu tips Gharelu Upchar में। यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
आज हम बात करेंगे गणेश चतुर्थी 2023 के बारे में। गणेश चतुर्थी की सही तिथि, शुभ मुहूर्त और इसका महत्व और पूजा विधि क्या है। हिंदू पर्व में पर्व तो कई मनाए जाते हैं, लेकिन गणेश उत्सव का अपना अलग ही महत्व है। ये पर्व भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि पर भगवान गणेश के जन्मोत्सव को लेकर मनाया जाता है। दस दिन चलने वाले इस पर्व पर गौरी पुत्र गणेश की घर घर में स्थापना की जाती है। इन दिनों भक्त गणपति की लगातार दस दिन तक पूरे विधि विधान से पूजा करते हैं। इसके बाद अनंत चतुर्दशी पर गणेश जी की मूर्ति का विसर्जन कर उन्हें विदा किया जाता है। माना जाता है कि गणपति बप्पा को गणेश चतुर्थी पर अपने घर में विराजमान करने से समस्त बाधाएं दूर होती हैं। इस बार लोगों को तिथि को लेकर कंफ्यूजन है, तो चलिए जानते हैं ज्योतिष के अनुसार इस साल कब है गणेश चतुर्थी और पूजा का मुहूर्त क्या है। गणेश चतुर्थी 2023 मुहूर्त। श्री गणेश चतुर्थी का त्यौहार या फिर यूं कह लीजिए गणेश पूजा भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को मनाई जाती है। इस साल यानी 2023 में यह तिथि 19 सितंबर 2023 को होगी। अर्थात इस साल 2023 में श्री गणेश चतुर्थी का त्यौहार या गणेश पूजन मंगलवार 19 सितंबर 2023 को मनाया जाएगा। इस तरह से श्री गणेश चतुर्थी गणेश पूजा 19 सितंबर 2023 मंगलवार को प्रारंभ होगी और गणेश प्रतिमा का विसर्जन 28 सितंबर 2023 गुरुवार को होगा। गणेश चतुर्थी के दिन बप्पा की स्थापना शुभ मुहूर्त में ही करनी चाहिए। इससे घर में शुभ और लाभ की प्राप्ति होती है। गौरी पुत्र परिवार के समस्त दुख हर लेते हैं। भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी तिथि शुरू है 18 सितंबर 2023 दोपहर बारह बज के उनतालीस मिनट से। भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी तिथि समाप्त 19 सितंबर 2023 दोपहर एक बज के तैंतालीस मिनट से। गणेश स्थापना समय सुबह ग्यारह बजकर सात मिनट से दोपहर एक बजकर चौबीस मिनट तक। गणेश चतुर्थी 2023 पूजा विधि। गणेश चतुर्थी पर गणपति स्थापना से पहले पूजा स्थल को अच्छी तरह से साफ कर लें। फिर पूजा की चौकी पर पीला या लाल कपड़ा बिछाकर गणपति बाप्पा को चौकी पर स्थापित करें। अब गणेश जी पर दूर्वा से गंगा जल छिड़कें। उन्हें हल्दी, चावल, चंदन, गुलाब, सिंदूर, मौली, दूर्वा, जनेऊ, मिठाई, मोदक, फल, माला और फूल अर्पित करें। अब गणपति बाप्पा के साथ साथ शिव जी और माता पार्वती की भी पूजा करें। फिर लड्डू या मोदक का भोग लगाएं और आरती करें। इसी तरह से दस दिन तक रोज सुबह शाम पूजा और आरती करें। गणेश चतुर्थी का महत्व क्या है? पुराणों के अनुसार गणेश चतुर्थी के दिन शंकर और पार्वती के पुत्र गणपति जी का जन्मोत्सव मनाया जाता है। गणेश उत्सव में दस दिन तक बाप्पा की विधिवत पूजा अर्चना करते हैं।
उनके सभी कार्य सिद्ध हो जाते हैं। वहीं एक पौराणिक कथा के अनुसार महर्षि वेदव्यास जी ने महाभारत की रचना के लिए गणेश जी का आह्वान किया था। व्यास जी श्लोक बोलते गए और गणपति जी बिना रुके दस दिन तक महाभारत को लिपिबद्ध लिखते गए। दस दिन में गणेश जी पर धूल मिट्टी की परत जम गई। दस दिन बाद यानी कि अनंत चतुर्दशी पर बप्पा ने सरस्वती नदी में स्नान कर खुद को स्वच्छ किया। उसके बाद से ही दस दिन तक गणेश उत्सव मनाया जाने लगा।
अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए ताकि मैं रोज़ नई नई वीडियो आपके लिए ला सकूं।